harsh academy. तो लास्ट लेक्चर बच्चों आपने देखा था कि Knowing Our Number का मैंने आपको पहले कॉन्सेप्ट करवाया था बच्चों। उसके बाद हमने आपको क्या करवाया था, ncert के 1.1 एक्सरसाइज करवाया था। तो उसी के बेस पे मैंने आपको बताया था बच्चों, जो कॉन्सेप्ट लेक्चर आपने देखा था उसमें मैंने आपको डिटेल बताया था कि ये जो कॉन्सेप्ट है ना बच्चों, आपको ncert कर लो या आरएस अग्रवाल कर लो या मैथ्स साइड कर लो या न्यू लर्निंग कंपोजिट मैथ्स कर लो या आरएस अग्रवाल का मैथ्स कर लो, कोई भी मैथ्स करो सॉल्व, आप सभी के लिए वो कॉन्सेप्ट आपके लिए था। इसीलिए बच्चों मैंने पहले आपको ncert का 1.1 करवाया क्योंकि ये आपके स्कूल में बुक लगे हुए होते हैं और सभी को इस सिलेबस को फॉलो करना पड़ता है, राइट। उसके बाद मैं आपको जो अलग से एक प्लेलिस्ट बना रहा हूं बच्चों, ये जो है मैथ साइंस का, राइट। मैथ साइंस का अगर आपका क्लास फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक की वीडियोस अगर आपके छोटे भाई या फिर जो भी आपके रिलेटिव में है तो Harsh public school Gurugram channel पे आपको फर्स्ट टू फिफ्थ के मैथ साइंस का कंप्लीट वीडियोस मिल जाएगा। और अगर 6, 7, 8 में है तो आपको ये चैनल आपके लिए बेस्ट रहेगा बच्चों। यहाँ पे मैथ साइड का कंप्लीट सीरीज करवाए जाएंगे आपको, क्लास 6 का, 7th का और 8th का भी करवाए जाएंगे। ओके, सो आज जो है हम कवर करने वाले हैं क्या है, मैथ साइड का Recap exercise, ये क्लास 6 का है। ओके, चलिए तो देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, write the largest and the smallest 4 digit numbers using digits 3, 1, 5 and 4 without repetition। अच्छा, यहां पे हमें क्या कह रहा है बच्चों, लार्जेस्ट 4 डिजिट्स के नंबर्स बनाने हैं बिना रिपीटेशन किए हुए, मतलब किसी भी डिजिट को रिपीट नहीं करना है, लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। तो चलिए लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर हम बना लेते हैं। तो सबसे पहले जो नंबर आपको दिया है वो देखो, कह रहे लार्जेस्ट है ना, स्मॉलेस्ट। तो हमें जो नंबर्स दिया हुआ है क्या है बच्चों, 3 दे रखा है, 1 दे रखा है, 5 दिया है और 4 दे रखा है। तो इसका अगर आप लार्जेस्ट नंबर बनाते तो कैसे बनाते, सबसे पहले अगर मैं बात करूं लार्जेस्ट 4 डिजिट्स नंबर, ठीक है, लार्जेस्ट 4 डिजिट्स नंबर क्या होगा बच्चों। तो इसमें जब भी बड़ा नंबर बनाना तो ध्यान रखना कि जो भी आपके पास नंबर दिया है उस नंबर में सबसे बड़ा वैल्यू कौन है। तो सबसे बड़ा वैल्यू क्या है बच्चों, 5 है, तो 5 आ जाएगा। फिर क्या होगा, उसके बाद 4 आएगा, फिर 3 आएगा, फिर 1, मतलब 5431 ये आपके लार्जेस्ट नंबर हुआ, ठीक है। अब अगर उसके बाद आपको स्मॉलेस्ट नंबर पूछ रहा है ना, तो स्मॉलेस्ट नंबर बताइए, राइट। स्मॉलेस्ट 4 डिजिट्स का नंबर क्या होगा, तो स्मॉलेस्ट में जस्ट रिवर्स कर दो, उल्टा कर दो, तो क्या हो जाएगा, पहले 1, 3, 4 और 5, 1345 आ जाए।
समझ आया कि नहीं? तो ये जो आपको बच्चों क्लास 6 के जो Recap exercise है ये आपको क्लास 5 के अकॉर्डिंग दिया गया है। जो आपने क्लास 5 में पढ़े होंगे ना, उनके बेसिस पे ये आपको Recap exercise दिया गया है। आपके नॉलेज को एक बार रिवाइज करवाया जा रहा है, इसीलिए आपको इजी लग रहा होगा। वैसे है भी इजी बच्चों, बहुत हार्ड तो नहीं कह सकते हम लोग, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Write the place value and face value, right. कह रहे हैं हमको प्लेस वैल्यू बताइए और फेस वैल्यू बताइए। तो देखो कॉन्सेप्ट लेक्चर मैंने आपको डिटेल बताया था कि फेस वैल्यू क्या होता है, प्लेस वैल्यू क्या होता है। इसीलिए मैं एक्सरसाइज करवाने से पहले आपको उन सभी क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट करवाता हूँ कि कॉन्सेप्ट अगर आपको क्लियर रहता है तो अगेन मैं आपसे रिपीट कर रहा हूं कि जो भी बुक्स होगा 6th standard के, कोई भी बुक को आप सॉल्व कर सकते हो, कैसे भी क्वेश्चन होगा आप सॉल्व कर सकते हो। तो कंसेप्ट लेक्चर बहुत अच्छे से ध्यान से आप समझो और उनको अपने नोटबुक पे नोट भी कर लो, जिससे कि आप उनको अगेन अगेन प्रैक्टिस करके अलग अलग बुक के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे, है ना। सो here is that कि फेस वैल्यू, तो फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू आपको बताना है। इसमें किसका, कलर्स का। तो देखो अगर ए पार्ट की बच्चों में बात कर लूं, यहाँ पे देखो 4 का, अगर 4 का हम प्लेस वैल्यू बात करें, PV place value A part का अगर मैं बात करूं तो देखो 1, 10, 100, 1000, 10,000 है, तो 4 किसमें 10,000 प्लेसेस पे, तो आपका क्या होगा 40,000 हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं फेस वैल्यू की बात करूं, फेस वैल्यू बच्चों क्या, फेस मतलब क्या होता है, मैंने बताया था आपको उसकी आकृति, उसकी और फिगर कैसा है। तो 4 जैसा दिख रहा है वैसा ही तो होगा ना। आप जैसे दिख रहे हो, अगर बोला जाएगा आपके सेम आप ही का फेस का है तो कैसा है, जैसे आप दिख रहे हो आपका फेस का ही कोई होगा, तो वही है फेस बच्चों। फेस मतलब आपका फेस जैसा ही कोई बंदा था तो वही फेस होगा। क्लियर। चलिए अब बी पार्ट में देखिए, बी पार्ट में अगर आपको 9 देखना है तो 9 का प्लेस देखना है तो देख लो 1, 10, 100, 1000, 10,000, तो 9 किस पे है, 10,000 प्लेसेस पे है। तो अगर मैं प्लेस वैल्यू की बात करूं तो क्या होगा, 90,000 हो जाएगा, राइट। और अगर मैं फेस वैल्यू की बात करूं, राइट, फेस वैल्यू की बात करूं तो फेस कैसा, मतलब जैसा 9 दिख रहा है वैसा ही होगा, तो ये इसका 9 आंसर आ जाएगा। क्लियर, ठीक है। अब सी पार्ट में देखिए, अगर मैं प्लेस वैल्यू की बात कर लूं तो प्लेस किसमें देखो 1, 10, 100, 1000, तो 8 क्या है 1000 प्लेसेस पे, तो 8000 हो जाएगा, ठीक है, 8000 हो जाएगा। और फेस, तो फेस तो पता ही बच्चों कैसा है, जैसा दिख रहा है वैसा ही तो होगा। That's it. कितनी इजी था, बट हाँ आपको फील लेना है, आपको समझना है पहले क्वेश्चन को कि फेस वैल्यू होता कैसे है, प्लेस वैल्यू कैसे होते हैं, तो ये बातें को समझना पड़ेगा। क्लियर। चलिए बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है आपके पास, find the difference between the largest and smallest 6 digit number. अच्छा, अब देखो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि 6 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर और 6 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर, इसका डिफरेंस बताना है।
तो 6 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर क्या होता है ये आपको पहले ये आनी चाहिए। तो देखो अगर मैं लार्जेस्ट नंबर की बात करूं 6 डिजिट का तो क्या होता है बच्चों, 9 आ जाएगा, 6 टाइम मतलब 9 आ जाएगा, राइट। चलिए मैं इसको थोड़ा ऐसे लिख देता हूं, फिर मैं आपको अच्छे से अरेंज करके बता दूंगा, है ना। 5 और ये क्या आ गया 6 हो गया, तो देखो 3 यानी इतना, मतलब क्या हो गया बच्चों 9,99,999, ये हो गया 6 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर। और जब मैं स्मॉलेस्ट की बात कर लूं तो क्या होगा बच्चों, आपका 1 लाख हो जाएगा, सिंपल सी बात है, राइट। ये 1 लाख हो जाएगा। तो ये आपका लार्जेस्ट नंबर आ गया, 6 डिजिट का लार्जेस्ट नंबर और 6 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर आ गया। अब क्या कह रहे हैं आपको, डिफरेंस क्या है, डिफरेंस, उसका डिफरेंस यानी घटाना है आपको, सब्ट्रैक्ट करना है। तो सिंपल सी बात है, हायर माइनस लोअर कर दो, आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख दीजिए डिफरेंस, डिफरेंस लिखेंगे तो इस तरीके से आप लिखिए 9,99,999 और माइनस क्या होगा बच्चों, 1 लाख हो जाएगा। तो 1 लाख अगर माइनस करोगे तो क्या हो जाएगा, सिंपल से लिख सकते हैं 8,99,999, that is your answer, simple सी। तो अगर 9,99,999 में 1 लाख अगर आप माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 8,99,999, सिंपल 1 लाख कम हो जाएगा। तो I hope आपको समझ आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, arrange the following numbers in ascending order. देखो असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है ये आपको आनी चाहिए। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, स्मॉल टू बिग होता है ना, क्या होता है बच्चों, स्मॉल टू बिग होता है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। तो ए और बी में आप ये देखिए कि सबसे छोटा कौन है, फिर उससे बड़ा एन, उससे बड़ा एन, आफ्टर that, इसी तरीके से सॉल्व करना है। तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये 34,000 है, ये 35,000 है, ये 3,000 है, ये 4,000 है, ये 45,000 है। तो सबसे छोटा मुझे इसमें क्या दिख रहा है, ए पार्ट की अगर मैं बात कर लूं बच्चों तो 3,000 दिख रहा है, तो पहले 3,875 लिखेंगे, ठीक है। अब इससे बड़ा की बात कर लूं बच्चों तो इससे बड़ा कौन है, 4,000 हो जाएगा, 4,566 होगा। और इससे बड़ा की बात कर लूं तो देखो क्या होगा, 34,000 हो जाएगा, तो 34,987 हो जाएगा। अब इससे बड़ा की बात कर लूं, देखो ये भी 45,000 है, ये भी 45,000 है, तो देखो 45,182 है और यहाँ पे 45,059 है, तो ये छोटा हुआ तो ये पहले लिख देंगे 45,059। फिर इसके बाद अगर बात करूं तो सबसे जो बड़ा है बच्चों वो है 45,182। ये आपके आंसर्स हो जाएंगे। क्लियर। तो इस तरीके से हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे, small to big. Clear. Same process आपको यहाँ पे भी देखना है। देखो ये 8,000 है, ये 63,000 है, ये 6,000 है, ये 87,000 है, ये 45,000 है। तो हमें सबसे छोटा क्या है, 8,000 है, तो पहले हम ये लिख लेंगे, 8759, ठीक है। अब इससे बड़ा कौन है जी, वो देखिए 6000 होगा, तो 6590। अब इससे बड़ा कौन है जी, इससे बड़ा कौन है, इससे बड़ा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 45,000 है, 45,241 है। अब इससे बड़ा की बात करो तो ये देखो 63 है और ये 87 है, तो 63,000 हो जाएगा, 63,428। अब इससे बड़ा की अगर मैं बात कर लूं तो क्या होगा, 87,521 आ जाएगा। तो इस तरीके से आप बच्चों असेंडिंग ऑर्डर को अरेंज कर सकते हैं, small to big. I hope आपको डिटेल समझ में आ रहा होगा, एकदम अच्छे से क्लियर कंसेप्ट भी हो रहा होगा। अगर आपने कॉन्सेप्ट नहीं भी देखा है फिर भी आपको ये बातें अच्छे से समझ आ रहा होगा, राइट। अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। ओके, चलिए बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो सिंपल है, इसका जस्ट रिवर्स प्रोसेस है। क्या है, डिसेंडिंग ऑर्डर। तो देखो डिसेंडिंग ऑर्डर की अगर मैं बात कर लूं बच्चों तो क्या होता है, बिग टू स्मॉल हो जाएगा, बिग टू स्मॉल आप लिख दीजिए सिंपल, सबसे बड़ा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा and so on so on, clear. तो सिंपल सी बात है, प्रोसेस आपको पता चल गया था, आसानी से कर पाएंगे। चलिए ए पार्ट को देख लेते हैं फिर भी। यहाँ पे देखो 4000 है, 6000 है, 7000 है, 2000 और 1000 है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा वैल्यू लिखेंगे, राइट। सबसे बड़ा क्या होगा, देखो 6809 है, ठीक है। अब इससे जो बड़ा है इससे छोटा देखिए 7000, तो इससे बड़ा क्या होगा आपको 6000 मैंने लिख लिया, सॉरी बच्चों ये जो है ना 7000 भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो पहले हमें क्या लिखना चाहिए, 7000 लिखना चाहिए, क्योंकि हमने क्या बढ़ा अभी बिग टू स्मॉल, तो सबसे बड़ा क्या है यहाँ पे 7000 है। तो ए पार्ट में आप लिखेंगे 7231, फिर उसके बाद 6809, फिर जो है उसके बाद क्या लिखेंगे 4000, 4321, फिर क्या लिखेंगे आप 2119, फिर क्या लिखेंगे 1109, राइट। तो ये आपका फॉर्म निकल के आया ए पार्ट का। बी पार्ट में आप चेक करें 4000 है, 3000 है, सबसे बड़ा इसमें क्या दिख रहा है मुझको, तो 4000 ही दिख रहा है। अच्छा 4899 है, 4000 तो ये भी है बट वो स्मॉल है ये बड़ा है, तो यहाँ पे 4899 और इससे जो छोटा है वो क्या है 4334 है। इससे छोटा की अगर मैं बात कर लूं तो यहाँ पे 3396 हो गया।
फिर क्या है आपके पास 3203 है, एंड आफ्टर that क्या है बच्चों 1009 है, राइट, 1009 है। तो इस तरीके से आप अरेंज कर सकते हैं असेंडिंग ऑर्डर का, डिसेंडिंग ऑर्डर का। बहुत बेसिक क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं because of that की Recap exercise है तो आपको क्लास फिफ्थ के अकॉर्डिंग दिया जा रहा है। अब यहाँ पे देखो बच्चों, write the following number in expanded form. क्या है एक्सपेंडेड फॉर्म? मतलब यहाँ पे आपको शॉर्ट फॉर्म में दिया है, इनको कह रहा है कि एक्सपेंड करो, फैलाओ, राइट। कैसे फैलाएंगे? प्लेस वैल्यू की तरफ। चलिए मैं एक करके आपको दिखाता हूं, राइट। बाकी बहुत इजी है तो आप कर पाएंगे। देखो 4 लिखोगे, ठीक है, उसके बाद देखो कि 4 के बाद कितने डिजिट है, 5 डिजिट है, तो यहाँ पे 5 0 लगा दो, ठीक है। अब क्या लिखेंगे बच्चों, 3 लिखेंगे, है ना। यहाँ पे देखो 4 लाख है ना, तो 4 लाख लिखे हमने, फिर 3 है, उसके बाद कितने हैं, अब यहाँ पे 5 0 था तो यहाँ पे 4 0 निकल के आ जाएगा, 4 0 लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद 0 है तो अब यहाँ पे 0 लिख दीजिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या लिखेंगे, फिर 9 है, 9 किस प्लेस पे, 100 प्लेसेस पे, 4 किस पे, 10 प्लेसेस पे, फिर क्या है 5। तो इस तरीके से आपको प्लेसेस लिख देना है। जैसे आप कह लो कि प्लेस वैल्यू कह लो, तो पहले 4 का प्लेस वैल्यू लिख दिया हमने, फिर 3 का, फिर 0 का, फिर 9 का, फिर 4 का, फिर 8 का, सबको ऐड कर दिया। ऐड करेंगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा, समझ आया ना। ऐड करोगे तो सेम इसका भी आपको प्लेस लिख देना है, 6 का प्लेस लिख देना है, प्लेस लिख देना, फिर प्लस कर देना है, 4 का प्लेस लिखना है, फिर 3 का, फिर 9 का, फिर 6 का, फिर 8 का। I think आप अच्छे से समझ आ गया होगा और कर लेंगे आप, है ना। सेम प्रोसेस आपको बी पार्ट में भी करना है, कर लेंगे ना, अच्छे से कर लेंगे। कमेंट सेक्शन में लिखो yes sir I have do the questions, right, if you move the next questions. Comment section में कमेंट करके बताओ मुझे कि यस सर मैं ये क्वेश्चन को कर लूंगा, आप आगे के क्वेश्चन कराइए। ओके कराऊं, गुड। चलिए देखते हैं, अच्छी बात है बच्चों, ऐसे ही मोटिवेशंस करते रहो जिससे कि हम भी आपके लिए और भी मेहनत करें, right. Write the following expanded forms in the standard form. अब देखो जस्ट रिवर्स प्रोसेस दे दिया, इससे पहले आपको एक शॉर्ट फॉर्म दिया था और कह रहा था उनको एक्सपेंड करो, अब ये खुद ही एक्सपेंड कर दिया है, अब कह रहा है कि शॉर्ट फॉर्म में करो, स्टैंडर्ड फॉर्म में करो। चलिए तो करके देख लेते हैं। देखो आपको अगर नहीं समझ आया तो इसको, इसको और इसको सभी को आप ऐड कर लो, और समझ आ गया डायरेक्ट तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप ऐड भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो चलिए मैं आपको एक ऐड करके दिखाता हूँ, राइट। देखो कितने हैं, 50 है तो 50 लिखा, फिर क्या है बच्चों 40 है, 40, तो इधर से आप 0 लिखना स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे 4 लिखेंगे, फिर क्या है बच्चों 30, तो यहाँ पे लिखेंगे 30 और ये 5 लिखेंगे, फिर क्या है बच्चों 10, तो यहाँ 8 लिखेंगे, फिर क्या है 9 है, अब यहाँ पे प्लस कर दो, देख लो आपका रिजल्ट आ जाएगा 7 4 5 0 8 9, राइट। तो ये आ जाएगा, क्या होगा 7,45,089 आ गया। समझ आया कि नहीं? तो इस तरीके से आप आसानी से लिख सकते हैं। अगर कुछ भी समझना है तो सिंपल ऐड कर दो, या फिर अगर आप डायरेक्ट लिखना चाह रहे हो तो इस तरीके से लिख सकते हो। देखो यहाँ पे 3 लाख है, 50,000 है, तो 3,50,000 50,561, ये आपका क्या हो गया, बी पार्ट का रिजल्ट निकल के आ गया। देखो यहाँ पे 3 लाख है, 50,000 है और 561 है, तो 3,50,561, राइट। अब यहाँ पे देखो 4 लाख है, 4,06,300 इतना, तो अगर सी का मैं बताऊं आपको तो क्या हो जाएगा, 4 लाख है, क्या है, 4 लाख है, 6,000 है, 375। तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं डायरेक्ट। आपको देखना है कि आपको समझ कैसे आ रहा है, एडिशन करके आ रहा है या डायरेक्ट करके आ रहा है, कैसे भी आ रहा है, समझ आनी चाहिए, राइट, समझ आनी चाहिए कैसे भी आए, क्लियर। क्योंकि क्वेश्चन को सॉल्व करने का बहुत सारे मेथड हो सकते हैं, बट आपको देखना है कि आपको सबसे इजी मेथड कौन सा लग रहा है, क्लियर। चलिए बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। आगे क्वेश्चन देखो क्या है, put the commas at the correct place value in the following number and write in word। अच्छा, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। पहले कह रहे हैं कि आप इसको कॉमास लिखिए। जैसे आपको इंडियन सिस्टम और इंटरनेशनल सिस्टम दोनों पता है कि इंडियन सिस्टम में क्या होता है बच्चों, पहले 3 डिजिट के बाद कॉमा लगाते हैं, फिर 2 digit and so on so on. और इंटरनेशनल सिस्टम में क्या होता है, 3 डिजिट के बाद कॉमा लगाते हैं, फिर 3 डिजिट के बाद कॉमा लगाते हैं। तो ये बातें तो आपको अच्छे से समझ आ ही रहा होगा। चलिए अब आपको एक क्वेश्चन में करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो, अगर मैं बात करूं बच्चों तो यहाँ पे क्या होगा, 9,70,740। तो ये हमने कॉमा लगाया Indian system, because here is not say कि आप इंडियन सिस्टम में कॉमा लगो या इंटरनेशनल सिस्टम में लगो, यहाँ पे कुछ ऐसा कह नहीं रहा है, इसलिए हमने इंडियन सिस्टम में कन्वर्ट कर दिया। अब आप इसको वर्ड में लिखना है तो वर्ड आप लिख सकते हैं बच्चों 9 lakh 9 lakh, right, 9,70,000 70,000 70,700 7 HUNDRED 700 4 14 FOURTEEN, right, 14। समझ में आया, 14 4 TEEN, right, 14। तो ये आप आसानी से लिख सकते हैं 9,70,714, राइट। तो इस तरीके से आपने कॉमास भी लगा दिया, नंबर भी लिख दिया, नंबर नेम तो आपको बहुत अच्छे से अब तक तो आ ही रहा होगा। चलिए बी में देख लीजिए क्या है बच्चों, 3,42,561, आप इसको वर्ड लिख लेंगे।
सी पार्ट में देखो क्या है, 27, राइट, यहाँ पे 2,70,829 है। तो I hope आप समझ आ रहा होगा, आसानी से लिख पाएंगे बहुत अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होगी ना, समझ तो आ गया ना। लाइक कैसे लिखना है सेम एक प्रोसेस बताया, दोनों आप लिख लेंगे, क्लियर लिख लेंगे ना अच्छे से, गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ऐड करना है बच्चों, यहाँ पे ऐड करें 46,342 and 9,84,345 and write them the sum in word. अच्छा, पहले सम करना है और सम करने के बाद फिर उनको वर्ड में भी लिखना है। चलिए लिख के देख, पहले ऐड कर लेते हैं। 9,84,345, ओके, फिर क्या है 46,342। तो पहले आप इनको ऐड कर दीजिए, तो क्या होगा बच्चों 7 8 6, 0 8 4 12 1 13 और ये क्या हो गया 10, राइट। तो जो आपके पास क्या आया आप देखो यहाँ पे 10,30,687 है। तो यहाँ पे लिख दीजिए वर्ड में, क्या लिखेंगे 10 लाख, राइट, क्या लिखेंगे बच्चों 10 लाख 30 THIRTY 30 thousand, right, 30,600 687, EIGHTY 87, right, क्या हो गया 687, 10,30,680 687, राइट, 87 आपका रिजल्ट आया और यही हमसे पूछा है। समझ आ रहा है कि नहीं, अच्छे से एकदम क्लियर हो रहा है कंसेप्ट, कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा है ना? अगर कोई दिक्कत होता है या समझने में प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, राइट। और वीडियो कैसा लगा ये भी आप कमेंट करके जरूर हमें बताएं, राइट। चलिए अब क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, सब्ट्रैक्ट। आपको करना है सब्ट्रैक्ट बच्चों, 83,649 में से 3,059 को सब्ट्रैक्ट करना है और जो डिफरेंस आता है उसको वर्ड में लिखना है। क्या करना है उसको वर्ड में लिखना है। तो चलिए करते हुए देखते हैं। 83,649, फिर क्या करना है हमको 3,000, राइट, 3,059 को क्या करना है सब्ट्रैक्ट करना है। तो 9 में से 9 जाएगा तो 0, इसमें 4 में से 5 तो लेस होगा नहीं तो कैरी लो, तो 14, तो यहाँ क्या होगा 9, ये बच्चे गए 5 बच्चों। अब यहाँ पे देखो 5 हो गया, ठीक है, ये हो गया 0 और ये हो जाएगा 8, राइट। तो 80,000 क्या बच गया 80,590 आ गया। तो इसको वर्ड में लिखिए EIGHTY, right, 80,000 80,500 590 90। क्लियर? तो क्या है बच्चों 80,590, ये हमारा क्या आया, रिजल्ट आया। और यही आपको कहना था, वर्ड में लिखिए। पहले आप क्या करिए, उनको सब्ट्रैक्ट कीजिए यानी डिफरेंस कीजिए, और जो रिजल्ट आ रहा है ना उस रिजल्ट को आपको वर्ड में लिखना है। तो मैंने दोनों प्रोसेस कर दिया, समझ आ गया होगा, आप चाहते तो इसको नोट कर लो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, इसी के साथ बच्चों knowing our number math side का जो Recap exercise है वो कंप्लीट होता है। तो मिलेंगे नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी, और आप लोगों को बच्चों अपने दोस्तों तक भी ये वीडियो जरूर पहुंचाओ, जिससे कि वो भी मैथ्स को अच्छे से एकदम स्टेप बाय स्टेप समझ सकता है और अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, चलिए तब तक के लिए take care and bye bye.